अपनी स्नैक की रेसिपी में एक और आइटम ऐड करते हुए मैं लाई हूँ bread pocket की ये झटपट बनने वाली रेसिपी। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से ये क्रिस्पी नाश्ता तैयार हो जाता है। bread pocket को सही तरीके से बनाने के लिए इस वीडियो के एंड तक मेरे साथ बने रहें। तो चलिए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। एक बाउल में ऐड करना है चॉप किया हुआ प्याज। एक प्याज मैंने लिया है, उसे बारीक चॉप करना है। आधा टमाटर जिसे चॉप करके मैंने ऐड किया है बाउल में। आधी शिमला मिर्च, वो भी चॉप करके मैंने ऐड की है। लाल और पीली शिमला मिर्च अगर है तो वो भी इसमें ऐड कर दीजिएगा। पनीर के कुछ क्यूब्स मैंने ऐड किए हैं। दो तीखी चॉप की हुई हरी मिर्च ऐड की है मैंने यहाँ पे। ढेर सारा ऐड किया है चॉप किया हुआ हरा धनिया। रेसिपी को स्पाइस अप करते हुए यहाँ पे मैंने ऐड किया है चिली फ्लेक। रेसिपी के बढ़िया टेस्ट के लिए मैंने ऐड किया है ऑरिगेनो। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। साथ ही डाली है मैंने हॉट एंड चिली वाली सॉस ढेर सारी। साथ ही थोड़ी सी टमाटो केचप। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्टफिंग जो है वो बिल्कुल रेडी है। अब हम ब्रेड रेडी कर लेते हैं, जिसके अंदर हमें ये स्टफिंग करनी है। उसके लिए एक ब्रेड स्लाइस लेंगे और इस तरीके की कटोरी लेंगे और कटोरी को बिल्कुल ब्रेड के सेंटर में इस तरीके से रखना और प्रेशर करना ऊपर से। दोनों साइड से इसी तरीके से प्रेशर करना है और देखिए बिल्कुल जो सेंटर का पार्ट है वो अलग हो जाएगा। ऐसे ही मैंने तीन और ब्रेड स्लाइसेस को इसी तरीके से कट कर लिया है। ये जो ब्रेड का साइड पार्ट है उसे फेंकेगा मत, ये ब्रेड क्रम्स बनाने के काम आए। इसे साइड रख देंगे। अब मैदे का घोल बना लेते हैं। एक बाउल लेना है, उसमें टू टेबल स्पून मैदा ऐड करना है। साथ ही थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाइए और कंटिन्यूसली इसे मिक्स करते जाइए। मैदे का ये जो घोल है ना, मीडियम कंसिस्टेंसी का होना चाहिए, ना ही ज़्यादा पतला ना ही ज़्यादा गाढ़ा। इस रेसिपी में अगर टिप्स एंड ट्रिक्स सही से आप फॉलो करते हैं और कुछ बातों का ध्यान रखते हैं ना, तो बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी बनने वाली है ये। आप ब्रेड की जो कटिंग है उसको बेस में रखना है, उसके ऊपर ये मिक्सचर रखना है, ना ज़्यादा होना चाहिए ना कम। साइड्स में हमने जो मैदे का घोल बनाया है वो लगाएंगे इस तरीके से। उसके ऊपर जो सेकंड ब्रेड की कटिंग है वो अच्छे से प्रेस करके लगाएंगे। जो साइड्स हैं वो प्रॉपरली सील्ड होनी चाहिए, खुलनी नहीं चाहिए। ये हमारा तैयार है bread pocket. जो बाकी ब्रेड बच गई थी ना, मैंने उसे मिक्सी में ग्राइंड कर लिया और इस तरीके से ब्रेड क्रम्स बना ली। bread pocket जो तैयार हो गई थी उसे मैदे के घोल में इस तरीके से डिप करना है ताकि दोनों साइड्स अच्छे से कवर हो जाएं। उसके बाद इस bread pocket को अच्छे से ब्रेड क्रम्स में कोट करना है ताकि सारी साइड्स भी ब्रेड क्रम्स से कोटेड हो जाएं अच्छे से। बाकी सारे ब्रेड पॉकेट्स को भी इसी तरीके से रेडी कर लीजिए। अब आती है इनकी फ्राई की बारी। मैंने यहाँ पे शैलो फ्राई किया है। उसके लिए मैंने हाई फ्लेम पे पहले ऑयल गर्म कर लिया था और फिर लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे शैलो फ्राई किया है। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। फ्राई करते हुए आप सावधानी ज़रूर बरतें अब दोनों साइड से इसे पलट पलट के अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर होने तक फ्राई कर लें। टेंशन रेडी है हमारे ये Bread pockets और ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मानिए एक बार मेरी बात और ज़रूर बनाइए इस रेसिपी को। अचानक से गेस्ट आ जाएं या स्पेशल फ्रेंड्स की आपकी पार्टी हो तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। ये आपकी जो पार्टी है उसमें चार चांद लगा देगी। ऊपर से मैंने थोड़ा सा चाट मसाला ऐड किया है टेस्ट एंड फ्लेवर को बढ़ाने के लिए। आपको अगर मेरी recipes पसंद आती हैं तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मैं आपके तक बेहतरीन recipes लाती रहूँगी। मिलूंगी ऐसी और बढ़िया recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.